हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है iti fitter YouTube channel में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो एनसीएल का पेपर हुआ है 27 दिसंबर को, फिटर टेट का यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। कंप्लीट इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पर हम बता दें, जो भी हम यहाँ पे आंसर आपको बताएंगे, जो ऑफिशियल आंसर की आई है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हम सारे आंसर बताएंगे। अगर किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट रहता है तो आपको कमेंट करके बताना है और साथ ही साथ आपको क्या करना है, आपको जैसा कि हमने आपको नोटिस के बारे में भी बता दिया है कि आपको ईमेल आईडी पे उनको मैसेज भी करना है और हमारे अकॉर्डिंग भी जो डाउट लगेगा कि इस क्वेश्चन का आंसर गलत हो सकता है तो वो भी हम बताएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया था, ब्लाइंड होल में परिच्छिद्रण प्रक्रिया में उपयोग किए उपयोग किए जाने वाले परिच्छिद्रक का प्रकार क्या है? Type of reamer used for reaming operation in blind hole. तो ब्लाइंड होल में अगर हमें क्या करना है, रीमिंग करना है, ठीक है, तो यहाँ पर किसका प्रयोग करेंगे, तो आंसर की यहाँ पे दिया है, जो फाइनल आंसर आया हुआ है right hand spiral flute reamer दिया हुआ है, जिसे हम इसी को राइट मानेंगे, सी राइट आंसर हमारा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, which of the following is an artificial abrasive. निम्न में से आर्टिफिशियल एब्रेसिव कौन सा है? आर्टिफिशियल एब्रेसिव बहुत बार हमने पढ़ा है, ग्राइंडिंग चैप्टर जब हमने पढ़ा है तो प्लेलिस्ट एक बार जरूर देखिएगा, हमने चैप्टर वाइज एमसीक्यू पढ़ाए हुए हैं। तो हमारा आर्टिफिशियल एब्रेसिव कौन सा है, या हिंदी में बोलते हैं कृत्रिम अब्र, अब अभ्रघर्षक या एब्रेसिव जी, वो हमारा aluminium oxide. First option is the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Next question, question number third में हमसे पूछा है, at a room temperature plain carbon steel content. तो क्या होगा राइट आंसर? इसमें पूछा गया कि सामान्य तापक्रम पर सादा कार्बन इस्पात में सम्मिलित होता है ferrite and cementite, ferrite and pearlite, pearlite and cementite, ferrite pearlite and cementite. तो जो आंसर की में जो फाइनल आंसर है वो यहाँ पर है पियरलाइट एंड सीमेंटाइट। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा? हमारा पियरलाइट एंड सीमेंटाइट। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको बुक में नहीं मिलते हैं और मोस्टली अगर आपको इस बुक का आंसर कुछ और दिखता है तो आप कमेंट करके बताइएगा, आपको यहाँ पे फिर आप ईमेल आईडी पे जरूर मैसेज कीजिएगा, ठीक है, जो ऑफिशियल वेबसाइट के द्वारा ईमेल आईडी प्रोवाइड की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, Question number four, dressing of grinding wheel refresh. जो हमारा ग्राइंडिंग व्हील है उसमें हम जब ड्रेसिंग क्यों करते हैं, जब जो हमारे दांते होते हैं वो ढल जाते हैं, एब्रेसिव कर जो है, अगर वो कटिंग क्रिया नहीं करते हैं तो फिर हम क्या करते हैं, ड्रेसिंग करते हैं। इसका तात्पर्य ये होता है कि जो ग्राइंडिंग व्हील में अगर हम ड्रेसिंग कर देते हैं तो दांत जो है उसको एक प्रकार से रिस्टोरिंग करना, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा हमारे, फर्स्ट ऑप्शन होगा, चक्करण के काटने की क्रिया को बहाल करना।
ठीक है, तो जो डल हो गए उनको सही करके एक प्रकार से नई एब्रेसिव कण को निकालना, जिससे कि कटिंग क्रिया हमारी से आसानी से होती रहे। जस्ती लोहा से तात्पर्य ग्रेनुलाइजिंग क्रिया के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? जिंक का प्रयोग करते हैं। राइट आंसर हमारा बी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the shape of rasp cut file is. क्या क्वेश्चन पूछा था? तो shape of rasp cut, rasp cut file का यहाँ पे क्या पूछा? शेप पूछा। ये आपका इसरो के एग्जाम पेपर में भी पूछा गया था क्वेश्चन, जब हमने आपको पेपर सॉल्व कराया था। Half round is the right answer. दस रास्प कट का फाइल की आकृति कैसी होती है? Half round. नेक्स्ट क्वेश्चन है a standard hexa blade 300 mm and length has 375 mm teeth, what is the classification and type of a set of blade. ठीक है, तो 300 एम एम मीटर का एक लंबाई का हमारा क्या हेक्सा ब्लेड है जिसमें 375 दांत हैं। जैसे आपको पता है ना, हम लोग पिच याद करते हैं कि इतनी पिच में कौन सा ब्लेड होगा, तो जब आप इसको भाग देते हैं तो आपका निकल के आता है लगभग 0.8, जो हमारा क्या है फाइन पिच होता है। ठीक है, तो fine and wave wave set इसी के अंतर्गत आता है। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? डी ऑप्शन होगा क्वेश्चन नंबर सेवन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है ए फिट डिजाइनिंग तीस एच जी सिक्स। अभी Limit Fit Tolerance में हमने कई सारे चैप्टर वाइज, मतलब Limit Fit Tolerance में जो भी है आ, उसमें जो भी पॉइंट है अलग अलग हमने कई सारे पाँच छः वीडियो आपको प्रोवाइड कराए, उन क्लास को जरूर विजिट कीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर क्या होगा? ये इसमें हमारी कौन सी फिट है? क्लियरेंस फिट है। क्लियर है ना, इसके बारे में भी हमने पढ़ाया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है narrow and thin part of the file which is contact connected to the handle is now as. जो हमारा फाइल है उसमें से कौन सा भाग पतला होता है, कैसा होता है? संकीर्ण होता है। ठीक है, तो वो हमारा कौन सा होता है? टैंग होता है, जो किसके संपर्क में रहता है? वो हमारे हैंडल के संपर्क में रहता है। Is the right answer D option. Next question है one degree is equal, one degree कितने के बराबर होता है? एक डिग्री हमारा कितने बराबर होता है? साठ मिनट के बराबर होता है। Is the right answer B option. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से क्या पूछा जा रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा है दैट इसमें सवाल पूछा गया है समान लंबाई की, तो हो सकता है आपने यहाँ पे कुछ ना, क्योंकि देखिए यहाँ पे निगेटिव मार्किंग नहीं थी, अगर आपने गलत भी लगाया है कोई भी ऑप्शन अगर सिलेक्ट कर लिया तो हो सकता है आपका लक अगर अच्छा है तो आपका आंसर सही हो सकता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दिया गया है ऑफिशियल आंसर की में पचास मीटर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर हम केवल टेक्निकल क्वेश्चन यहाँ पर क्लियर करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर बारह का अगर आपने क्या टिक किया है, क्वेश्चन नंबर बारह मोस्टली बी और डी सही है, बारह में हमारा बी ऑप्शन सही है, अड़तालीस नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या सही किया गया है। थर्टीन में हमारा सी ऑप्शन सही किया गया है, दो सौ सड़सठ दो सौ छाछठ। अगर आपने ये लगाया है दो सौ छाछठ पॉइंट सिक्स किलोग्राम तो मतलब लक है अगर आपका मोस्टली, क्योंकि जो नॉन टेक्निकल पोर्शन होते हैं उसमें टेक्निकल अगर किसी की बहुत अच्छी होती है तो वो नॉन टेक्निकल में मोस्टली तुक्का मार देते हैं क्योंकि टाइम उनको कम बचता है। लेकिन कुछ आ, क्योंकि मैथ इसमें काफ़ी क्वेश्चन आए थे, अगर हम बात करें सत्तर टेक्निकल आने थे जिसमें कि आपके इंजन से क्वेश्चन भी पूछे जाने थे, लेकिन मोस्टली यहाँ पर सत्तर में से मोस्टली पचासी क्वेश्चन टेक्निकल थे, बाकी पचास क्वेश्चन नॉन टेक्निकल थे जिसमें मैथ बहुत ज़्यादा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक तौलिया जब प्रक्षालित किया जाता है तो इसमें से हमारा राइट आंसर क्या दिया गया, ऑफिशियल आंसर की में चौदह का ए अट्ठाईस परसेंट दिया गया है। तो अगर आपने ए ऑप्शन सेलेक्ट किया तो आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का क्वेश्चन का राइट आंसर दिया है सी ऑप्शन तीस परसेंट। अगर आपने ए, इस वाले क्वेश्चन में आपने अगर सी ऑप्शन लगाया है तो आपका इस द राइट आंसर है। यदि एक वर्ग के विकर्ण की लंबाई 20 सेंटीमीटर है तो इसका परिमाप क्या होगा? इसका आंसर आपका दिया गया है बी ऑप्शन, बी ऑप्शन यानी कि छप्पन पॉइंट फाइव सिक्स। तो अगर आपने ये लगाया है पाँच है तो आपका ये बी सही हो जाए, बी ऑप्शन इसको राइट आंसर माना है। प्रथम टैप, द्वितीय टैप, तृतीय टैप भिन्न होते हैं, तो हमारे जो तीन टैप होते हैं फर्स्ट टैप, सेकंड टैप, तृतीय, ये हमारे किस प्रकार से भिन्न होते हैं? ये हमारे टेपर लीड के अकॉर्डिंग ये भिन्न होते हैं अलग अलग, क्योंकि टेपर लीड अलग अलग होती है। हमने बताया था कि छः से दस हमारी प्रथम टैप में होती है, फिर उसमें तीन से पाँच हमारी, चार से पाँच या पाँच से छः, लगभग छः से दस हमारे फर्स्ट टैप में होती है, सेकंड टैप में पाँच से छः के आसपास, और एक या दो हमारा उसमें होता है बॉटम टैप में, जिसको हम थर्ड टैप बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि समकोण समद्विबाहु त्रिभुज की परिधि हमारी इतनी है तो कर्ण की लंबाई क्या होगी? क्वेश्चन नंबर एटीन का राइट आंसर दिया है हमारा ए ऑप्शन दिया है, फोर सेंटीमीटर दिया है, यहाँ पे हम देख पा रहे हैं ए भी सही निकल रहा है काफ़ी। ए ड्रिल में छेनी की धार कटिंग लिप के बीच में बिट कोण किस नाम से जाना जाता है? क्या होगा right answer? In a drill bit angle between chisel edge and cutting edge lip known as. उन्नीस नंबर का राइट आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन होगा हमारा web angle. Web angle, web angle किसके बीच में बनता है? Chisel edge and cutting lip के बीच में हमारा वेब एंगल बनता है। पावर हेक्सा ब्लेड में पिच का क्या अर्थ है? पावर हेक्सा ब्लेड में हमारा पिच का क्या अर्थ है फ्रेंड्स? हमारा दांतों की संख्या प्रति इंच हमारा पावर हेक्सा ब्लेड में पिच का अर्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है shaping and shaping of grinding wheel to make it run concentric with axial called. घर्षण चक्र को आकार देना ताकि वे अक्ष के साथ संकेंद्रिक चल सके कहलाता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस का राइट आंसर क्या होगा? ट्रूइंग। मतलब क्या था कि हमारा जो ग्राइंडिंग व्हील है उसको हमें आ, सेंटर में कॉन्सेंट्रिक में चलाना है, तो उसके लिए हमें ट्रूइंग क्रिया करना होता है, ठीक है, ट्रू करना होता है ताकि वो सही से प्रॉपर घूम सके।
इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the function of part pilot pilot provided in the reamer. Reamer भी हमने जब चैप्टर पढ़ा है तो कई बहुत सारी कई बार हमने लाइव टेस्ट में भी इस टाइप के क्वेश्चन रखे हुए थे। तो क्या होगा राइट आंसर? ऑप्शन थे फिनिश कॉन्सेंट्रिक होल, होल को कंसेंट मतलब कि होल जो कंसेंट्रिक है, दो होल हैं आपस में, तो कॉन्सेंट्रिक में अगर होल करना है तो वहाँ पर हम पायलट प्रोवाइड करते हैं रीमर में, जिसका काम होता है फिनिश कॉन्सेंट्रिक होल के लिए। तो राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 22 का? ए होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है left hand screw advance in which rotation, वामावर्ती वामावर्ती स्क्रू किस आवर्तन में उन्नत करेगा? क्वेश्चन नंबर 23 का right answer anti clockwise. Left hand thread को अगर किसी जैसे मार्कर एग्जांपल आपने देखा होगा, जो लोग सर पढ़ाते हैं बोर्ड में जब आप पढ़े होंगे हाई स्कूल इंटर में, तो वहाँ पर जब लोग मार्कर जो थी इंक लोग आप डालते हो तो ना, या फिर कुछ भी है, तो उसमें एंटी क्लॉकवाइज थ्रेड कटी होती थी, ठीक है। तो उसमें हम लोग क्या करते थे, अगर हमें आगे की ओर एडवांस का मतलब क्या, आगे की ओर, ठीक है, मूवमेंट कराना है तो हम किस ओर घुमाएंगे, रोटेशन मतलब घुमाना, तो हम एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे, उल्टा घुमाएंगे तो हमारा वो आगे बढ़ेगा। अगर राइट हैंड थ्रेड होती तो फिर हम क्या करते हैं, हम क्लॉकवाइज घुमाते आगे बढ़ाने के लिए, आगे मतलब कि जैसे हम आगे जाना है इस टाइप से, पीछे आना है तो फिर एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, बी ऑप्शन होगा क्वेश्चन के according. A drift used for, a drift का प्रयोग किस लिए करते हैं, क्या होगा राइट आंसर? ड्रिफ्ट का प्रयोग हम किस लिए करते हैं, तो ड्रिफ्ट का प्रयोग हम मशीन स्पिंडल में से अगर हमें ड्रिल हटाना है तो राइट आंसर क्या होगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 का सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से क्या पूछा जा रहा है, 25, the process of bevelling end of hole is called. 25 का राइट आंसर क्या होगा, बेवलिंग, होल का अगर हमें बेवलिंग करना है तो काउंटर सिंकिंग। अगर होल को कुछ गहराई तक, कुछ गहराई तक होल को बड़ा करना है एक निश्चित साइज तक, तो उससे हम क्या बोलते हैं, हम उसे काउंटर बोरिंग करते हैं, ठीक है। बेवलिंग अगर बोलता है या होल के सिरे को तिरछा करना है तो वहाँ पर हम काउंटर सिंकिंग लगाते हैं। होल की कुछ गहराई तक होल को बड़ा करना है तो हम वहाँ पे काउंटर बोरिंग लगाते हैं, या फिर आप एल एन स्क्रू के हेड को बैठाने के लिए भी हम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है cyaniding and nitriding are two method. Jin students ने एनसीएल का टेस्ट दिया होगा उसमें हमने क्वेश्चन रखा हुआ था और ये क्वेश्चन सेम टू सेम उसी टाइप से यहाँ पे पूछा गया है। Cyaniding and nitriding are two method. और यहाँ पर फ्रेंड्स हम बता दें आपने एग्जाम दे दिया, हो सकता है आपके कम मार्क्स भी आ सकते हैं और हाई भी आ सकते हैं। तो जिन फ्रेंड्स के कम मार्क्स हैं या मतलब अच्छा पेपर नहीं हुआ तो एक बार फिर से, और फिर से क्या, जहाँ तक हमने क्लास करा दिए थे चैप्टर वाइज बिल्कुल बेसिक से हाई लेवल तक हमने क्लास कराई है, लगभग 5 से 6।
तो लगभग क्लासें हमने ग्यारह कराई, लेकिन चैप्टर हमने कितने तीन चार चैप्टर कवर किए, उसी के आगे कंटिन्यू हमारी क्लासें आफ्टर एक जनवरी से आफ्टर टू डेज या थ्री डेज बाद स्टार्ट हो जाएगा, लगभग एक जनवरी आ ही जाएगा, ठीक है। तो क्लासें फिर से स्टार्ट होने वाली हैं, आप लोग जरूर देखिएगा, बहुत भी बेसिक से और शानदार क्लास स्टार्ट होने वाली है। उसमें चैप्टर हमारा पहला होगा हीट ट्रीटमेंट चैप्टर होगा। द रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग, मतलब कि रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग में किस नाम से जानता है, किस नाम से जाना जाता है? तो आपको पता है बियरिंग टू टाइप के, एंटी फ्रिक्शन बियरिंग और एक हमारी फ्रिक्शन बियरिंग। तो ये हमारा एंटी फ्रिक्शन बियरिंग के अंतर्गत आता है rolling contact bearing, rolling bearing, ball bearing, तो ये हमारे एंटी फ्रिक्शन बियरिंग के अंतर्गत आता है। राइट आंसर हमारा डी ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28 का राइट आंसर क्या होगा? गन मेटल की मिश्र धातु है। गन मेटल किसके अंतर्गत आता है? क्वेश्चन नंबर 28 कॉपर टिन जिंक, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा हमारा? ए ऑप्शन हो जाएगा। पर्पज आप काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोगों को याद भी होगा, बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन, बहुत भी बार पूछा जाता है। डायनेट का उद्देश्य क्या है? डायनेट का उद्देश्य क्या है? तो जो भी हमारी चेजिंग एंड कंडेंटिंग डैमेज थे, मतलब कोई भी हमारी थ्रेड खराब हो गई है, उस थ्रेड को सही करने के लिए हम डायनेट का प्रयोग करते हैं। राइट आंसर क्या होगा? उनतीस का सी ऑप्शन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 29 में क्या पूछा जा रहा है, सॉरी तीस में क्या पूछा जा रहा है, थर्टी में। तो थर्टी में हमसे पूछा गया the thread plug gauge are use to check. Thread plug gauge का उपयोग क्या क्या जांचने के लिए किया जाता है? तो प्लग गेज से हम क्या चेक करते हैं? होल चेक करते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर थ्रेड दे दिया है तो हम क्या चेक करेंगे? आंतरिक थ्रेड चेक करेंगे, मतलब होल की थ्रेड चेक करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर तीस का राइट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1.75 के साथ M12 के आंतरिक थ्रेड के लिए टैप का आकार क्या होगा? तो हमने एक टेस्ट में भी क्वेश्चन दिया था और उसमें संख्या जरूर चेंज थी, लेकिन जैसे हमने बताया था कि फार्मूला से निकालते हैं टैप डेल साइज बराबर tap size minus two D, है ना। यहाँ पर हमारा पिच भी दिया है 1.75 और डी का मान दिया है 12। उसको हल करेंगे, हल करने के बाद जब उसको सॉल्व करेंगे तो क्वेश्चन नंबर इकतीस का राइट आंसर हमारा 10.25 आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नो ए, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा no go plug gauge is use to check which of the following. No go, एक हमारा जो प्लग गेज होता है उसमें लिमिट होते हैं, एक गो होता है एक नो गो होता है, ठीक है। तो नो गो का मतलब क्या होता है यहाँ पर ये समझना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। तो छिद्र की अपर सीमा है, इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, जब हम लोग कोई होल बनाते हैं, ठीक है, होल बन गया एक प्रकार से, हम जब हम लैपिंग सेक्शन में थे हमने, ठीक है, तो वहाँ पर हमने प्लग गेज लिमिट का प्रयोग भी किया है। तो उसमें क्या होता था, कि प्लग गेज, जो गो गेज होता है वो चला जाना चाहिए। जैसे हमने कोई होल बनाया एक साइज का, उसमें गो गेज चला जाता था तो मतलब हमारा साइज बन गया है। लेकिन अगर नो गो चला गया है, नो गो क्या होता था, गो साइज से बड़ा होता था, तो अगर नो गो चला गया तो मतलब होल बड़ा हो गया, तो फिर हमारा वो जो हमने बनाया वो ख़राब हो गया। तो इस वजह से वहाँ पर यही चेक करने के लिए होता था कि जब तक गो सिरा नहीं जा रहा तब तक हमारा जॉब बना नहीं है, होल हमारा सही से प्रॉपर नहीं बना है। लेकिन जैसे ही हमारा गो सिरा चला गया है और इसके बाद फिर हमारा वो साइज तो बन गया, प्रॉपर सही से बन गया, लेकिन अगर नो गो भी चला गया तो हमारा क्या हो जाएगा, वो फिर हमारा जॉब खराब हो जाता है, रिजेक्ट हो जाता है। तो नो गो का मतलब क्या हुआ, फिर हमारी छिद्र की अपर लिमिट, जो अपर लिमिट साइज है होल का, जो अपर लिमिट साइज है वो हमारा नो गो कहलाता है, नो गो प्लग गेज में। अगर हमारा गो साइज की बात करें तो वो हमारा कहलाता है लो लिमिट ऑफ होल, मतलब होल का न्यूनतम साइज कहलाता है गो। ठीक है, तो क्लियर हो गया, आ, हमने समझा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब हमारी बेसिक से क्लासेस होंगे तो उसमें फिगर के माध्यम से सारा कुछ क्लियर करेंगे, बस आप लोग जुड़े रहिएगा। नेक्स्ट हमारी जो क्लासेस स्टार्ट होने वाली है आफ्टर टू डेज से। The cutting fluid used while cutting aluminium, aluminium की कटिंग करते समय हम किस यहाँ पर प्रयोग करते हैं फ्लूइड का, तो राइट आंसर क्या होगा, कीरोसिन, है ना। सिंपल सा क्वेश्चन था, थर्ड ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन ईयर कैलिपर, एक वन ईयर कैलिपर में पचास डिवीजन है जो मुख्य उनचास जो उनचास मुख्य स्केल डिवीजनों के साथ मेल खाते हैं। यदि प्रत्येक मुख्य स्केल डिवीजन 0.5 mm है तो वन ईयर की सबसे न्यूनतम गिनती क्या होगी, क्या होगा हमारा राइट आंसर हमारा, तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो 34 का हमारा राइट आंसर होगा, 0.01 mm हमारा निकल के आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35, निम्नलिखित में कौन सा अप्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष कोण मापने के उपकरण है। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है, इनडायरेक्ट एंगल मेजरिंग टूल, कौन सा हमारा इसमें indirect measuring angle measuring tool है। क्वेश्चन नंबर 35 का क्या राइट आंसर होगा, बेवल गेज। बेवल गेज हमारा अप्रत्यक्ष मापी टूल है, ठीक है, अप्रत्यक्ष मापी ये मेजरिंग करता है, ठीक है। और हमारे जो बेवल प्रोटेक्टर है, कॉम्बिनेशन सेट है, ये हमारे सब क्या है, हमारे प्रत्यक्ष मापी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 36, which of the following parts is in file is not hardened and temper. तो फाइल का कौन सा भाग हार्ड और टेम्पर नहीं किया जाता, तो हमारा कौन सा भाग होता है, टैंक होता है, क्योंकि इसमें हम हैंडल लगाते हैं और हैंडल लगाते समय हैमर से ठोकते हैं और अगर ये हार्ड होगा तो हमारा टैंक टूट जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37, सतह परिष्कृत मान आर ए रुक्षता ग्रेड सं, ग्रेड संख्या एन सिक्स की रेंज क्या होगी? The range of surface finish value R A roughness grade number six क्या होगा राइट आंसर? तो एन बारह तक हमें होता है, एन बारह का हमारा क्या होता है पचास होता है, तो उसका जब हम आधा आधा करते चले जाते हैं तो हमारा क्या निकल के आता है, जैसे एन ग्यारह का पूछा तो पचास का आधा पच्चीस हम कर देते हैं तो एन ग्यारह का होता है हमारा पच्चीस, फिर हम पच्चीस का आधा करते हैं साढ़े बारह, तो इस वो एन टेन का होता है, तो इसी प्रकार से हम निकाल लेते हैं एन सिक्स का, तो हमारा निकल गया आता है थर्टी सेवन का राइट आंसर निकल गया आता है हमारा सी ऑप्शन जीरो पॉइंट एट माइक्रोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on an oil floor should be clean by which of the following for safety point of view. एक तैलीय फर्श, एक मतलब फर्श है उसमें तेल फैल गया है, तो फिर हमें उसको साफ करने के लिए क्या करना चाहिए, बुरादा या या फिर जो भी है बालू वगैरह है वो डाल देना चाहिए। रेत मतलब क्या है यहाँ पे बालू है, जिसको सैंड बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का राइट आंसर क्या होगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty nine, tool chatter is caused by with which reason, ठीक है। टूल से अनावश्यक ध्वनि किसके कारण होती है? तो क्लियरेंस एंगल हम इसीलिए देते हैं, देखिए जो कटिंग जब हम लोग कर रहे होते हैं सिंगल पॉइंट कटिंग टूल से लेथ मशीन में, तो क्या होता है, या किसी भी टूल से अगर कटिंग कर रहे हैं तो वहाँ पर क्लियरेंस एंगल इसलिए दिया जाता है तो हमारी जो बॉडी है वो हमारी उससे जॉब से रगड़े नहीं है, ठीक है, जिससे कटिंग कर रहे हैं, मतलब कि जो हमारा कटिंग टूल है वो जॉब को काट रहा है, लेकिन इसका अगर उसकी बॉडी भी उसके साथ रगड़ खाएगी तो फिर हमारा क्या होगा, चैटरिंग होगा। इसलिए हमें क्लियरेंस एंगल हमेशा आ, क्या रखना चाहिए, हमारा क्या होगा राइट आंसर हमारा थर्टी नाइन का हमारा बी ऑप्शन, ठीक है। अत्यधिक क्लियरेंस एंगल मतलब क्लियरेंस एंगल हमारा प्रॉपर होना चाहिए, अत्यधिक होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए। अगर क्लियरेंस एंगल अगर हमारा कम होगा तो फिर हमारा जॉब के साथ रगड़ खाएगा, ठीक है। चलिए next question, what is the angle of prick punch used for witness mark. हो सकता है आपने प्रिक पंच का एंगल देखा और आपने तीस डिग्री लगा दिया तो फिर आपका गलत हो गया, क्योंकि प्रिक पंच का यहाँ पर ये क्या पूछा, विटनेस मार्किंग के लिए। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है विटनेस मार्किंग करने के लिए, तो विटनेस मार्किंग करने के लिए प्रिक पंच का एंगल हमारा साठ डिग्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1.6 मीटर लंबे पर्यवेक्षक की टावर से दूरी बीस रूट थ्री है, यदि उसकी आंख से टावर के शीर्ष पर उत्तेक्षण कोण 30 डिग्री है तो टावर की ऊंचाई क्या होगा। 41 का राइट आंसर क्या होगा हमारा, 41 का राइट आंसर 21.6 होगा, is the right answer first option, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42, यदि एक हिरण के पीछे एक भाग अपनी खुद की छलांग 50 छलांग दूरी पर है तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर देखिए आपने, क्योंकि इस टाइप के सवाल जो होते हैं अगर आपको आ गए तो आ गए, नहीं आते तो आप लोग क्या करते हैं तुक्का ही लगाते हैं। तो यहाँ पर हम बता दें बीस बी ऑप्शन सही, अगर आपने 800 मीटर लगाया है तो आपका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए बिंदु ए क्षैतिज तल पर खटे खड़े टावर के उत्सेज कोण अल्फा है, टावर के पैर की दूरी डी चलने के बाद। तो ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर 43 का राइट आंसर क्या है हमारा, बी ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीट्रिक थ्रेड के फ्लैंक के बीच का कोण कितना होता है? मीट्रिक थ्रेड का हमारा कोण होता है साठ डिग्री होता है, बिल्कुल आपको क्लियर होगा। सौ मीटर ऊंची पहाड़ी के शीर्ष से एक स्तंभ के ऊपर एक नीचे अवसाद के कोण, मतलब यहाँ पे हाइट एंड डिस्टेंस के भी क्वेश्चन पूछे गए थे ना। जिन स्टूडेंट ने चैप्टर पढ़ के गए होंगे तो उनका भी ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। क्वेश्चन नंबर 45 का राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाए हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे फाइनल आंसर के अकॉर्डिंग यहाँ पे आंसर बता दे रहे हैं। अगर इसको हम सॉल्व करने बैठ जाएंगे तो फिर वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा। निम्न में से कौन सा एक उपकरण नहीं है, तो यहाँ पे कौन सा टूल नहीं है, तो हमारा बॉक्स फाइल बॉक्स फाइल कोई हमारा टूल नहीं होता है। ये हमारा hand file, curve file, flat file, ये हमारे क्या है, ये हमारे कटिंग टूल के अंतर्गत आते हैं, एक प्रकार के टूल हैं। इंजीनियर वाइस का इंजीनियर वाइस का साइज कहाँ से लेते हैं? क्वेश्चन नंबर 47 का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 47 का राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? क्वेश्चन नंबर 47 का राइट आंसर क्या होगा? हम जो इंजन वाइज का साइज लेते हैं वो जाके चौड़ाई से लेते हैं। 47 का राइट आंसर क्या होगा हमारा, बी ऑप्शन हो जाएगा। निम्न से कौन सा उपकरण जमीन के ऊपर भारी भार खींचने के लिए उपयोग किया जाता है? क्या होगा राइट आंसर 48 का? 48 का तो हमारा राइट आंसर इसमें विंच दिया है। आपको क्या लगता है राइट आंसर, आप बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 48 का राइट आंसर बी दिया है और आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को 49 का, which of the following can not be used for taper turning. Taper turning के लिए हम किस मेथड का प्रयोग नहीं करते, कैन not लिखा हुआ है। तो 49 का राइट आंसर क्या होगा? इसमें जो भी ऑप्शन दिए गए हैं सभी का हम यहाँ पे टेपर टर्निंग का प्रयोग करते हैं। आपको पता है कि अगर हमें अधिक लंबाई में टेपर टर्निंग करते हैं तो tail stop tail stock offset method का प्रयोग करते हैं। बहुत ही कम लंबाई में अगर हमें करना है तो फॉर्म टूल मेथड का भी हम बहुत ही कम लंबाई में टेपर टर्निंग करते हैं। अगर अधिक एंगल में हमें टेपर टर्निंग करनी है कंपाउंड रेस्ट का प्रयोग करते हैं, ठीक है। कम एंगल में अगर हमें टेपर टर्निंग करनी है तो टेल स्टॉक ऑफसेट मेथड का प्रयोग करते हैं। ये इंपॉर्टेंट वन क्वेश्चन है जो आपको याद रखते हैं। क्वेश्चन नंबर पचास का राइट आंसर क्या होगा? टेन स्क्वायर अल्फा। तो ये ट्रिग्नोमेट्री से क्वेश्चन पूछा गया था, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर पचास का यहाँ पे राइट आंसर यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे इन्होंने आंसर के अकॉर्डिंग यहाँ पे फाइनल आंसर के में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिलेंड्रिकल जॉब के लिए जिग एंड फिक्चर के लिए के रूप में उपयोग किए जाने वाली विशिष्ट लोकेटिंग डिवाइस क्या है? तो क्या होगा विशिष्ट लोकेटिंग डिवाइस हमारा वी ब्लॉक। हमें क्या है, जब भी कहीं पर ये दिया हो सिलेंड्रिकल जॉब और उसमें क्या है लोकेटिंग वगैरह लोकेटिंग डिवाइस के रूप में अगर क्वेश्चन पूछा गया है तो वहाँ पर राइट आंसर हमारा हमेशा हमारा वी ब्लॉक होता है। तो लोकेटिंग डिवाइस कहाँ पर क्या प्रयोग करते हैं जिग जिग एंड फिक्चर के लिए सिलेंड्रिकल जॉब के लिए, तो वहाँ पर हमारा वी ब्लॉक राइट आंसर होता है। तीन मापने वाले जार की क्षमता 15 मिलीमीटर, 50 मिलीमीटर, 30 मिलीमीटर, न्यूनतम क्षमता क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर इन्होंने दिया है क्वेश्चन नंबर 52 का राइट आंसर यहाँ पे सी ऑप्शन दिया है 150 राइट आंसर। अगर आपने सी भी लगाया है, काफ़ी नहीं आता है क्वेश्चन तब, तो फिर हमारा सही होता है। उसे हम लोग यही कहते हैं कि अगर क्वेश्चन नहीं आ रहा तो मोस्टली एक ही ऑप्शन सेलेक्ट करके चलिए, मतलब आपने सी सी लगा दिया तो इसमें क्या होता है मोस्टली आपके सही होने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। अगर आप कहीं ए लगाएं, बी लगाएं, सी लगाएं तो ऐसे भी मोस्टली कम चांस रहते हैं कि आपका सही हो जाए। क्वेश्चन नंबर 53 का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन में 53 में क्या पूछा, एक हाल 15 मीटर लंबा और 12 मीटर चौड़ा, यदि फर्श के छत छत का क्षेत्रफल योग चारों दीवारों के क्षेत्रफल के योग के बराबर है तो हाल का आयतन या मीटर क्यूब में क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर 53 का यहाँ पे राइट आंसर दिया है बी ऑप्शन दिया है 1200 यहाँ पे आंसर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है शंका, यहाँ पे शंकाकार बर्तन में निहित पानी का वजन क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर 54 का राइट आंसर डी ऑप्शन दिया है 1.408 किलोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55 का राइट आंसर क्या दिया है, शीशे की एक गोलाकार गोलाकार तीन तीन सेंटीमीटर व्यास की गेंद को पिलाकर तीन गोलाकार गेंद में पुनर्निर्मित किया जाता है, इन दो व्यास का वन पॉइंट सेंटीमीटर एंड 2 सेंटीमीटर तीसरी गेंद का व्यास का होगा। ये जो इम्पोर्ट ये जो सारे क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं ना, आपको उस चैप्टर में मिल जाएंगे जो आपका वर्क अरिहंत पब्लिकेशन की वर्कशॉप कैलकुलेशन, वहाँ पर इस टाइप के काफ़ी क्वेश्चन दिए गए हैं, वहाँ से क्वेश्चन पूछे गए मोस्टली, ठीक है। बाकी या आप किसी भी आप आ, राइटर की आप बुक ले सकते हैं, वहाँ पे इस टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। एक घनाभ के आयाम में 7 सेंटीमीटर, 11 सेंटीमीटर, 13 सेंटीमीटर है, कुल सतह का क्षेत्रफल क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा बी ऑप्शन दिया गया है 622 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है ताप की एसआई क्या होगा, यहाँ पे ताप का टेम्परेचर का यहाँ पे एसआई यूनिट मात्रा पूछा गया। क्वेश्चन नंबर 57 का राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पे ऑल ऑफ these दिया गया, तो क्वेश्चन राइट आंसर हमारा डी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे डी आंसर फाइनल आंसर की दिया है डी, अगर आपको डाउट लगता है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछा जा रहा है, हाई कार्बन स्टील ऐसे उपकरण का उपयोग करके मशीनिंग कृत किए जाते हैं जिनका निगेटिव रैक एंगल हो, छोटा पॉजिटिव रैक कोण हो, बड़ा पॉजिटिव रैक कोण हो, शून्य रैक कोण हो। तो क्या होगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 58 का? हाई कार्बन स्टील की हमें क्या करना है, यहाँ पे high carbon steel machine by high carbon steel कि हमें क्या करना है, मशीनिंग करना है। तो अब हाई कार्बन स्टील हमारा हार्ड मटेरियल है, इसके लिए हम हार्ड मटेरियल के लिए हम कौन सा रैक एंगल देते हैं, निगेटिव रैक एंगल देते हैं। राइट आंसर हमारा क्या होगा, ए ऑप्शन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, यदि काटने की गति 20 मीटर प्रति मिनट है तो 20 एम एम ड्रिल के बिट के लिए आवश्यक घूर्णी गति क्या होगी। क्वेश्चन नंबर 50 राइट का राइट आंसर क्या होगा, 59 का राइट आंसर हमारा 320 आरपीएम होगा। कटिंग स्पीड बराबर वाई डी एन अपान एक हज़ार से हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा राइट आंसर तीन तीन सौ बीस आरपीएम आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 60, यहाँ पे क्या साठ में क्या पूछा गया, सामान्य प्रयोजन ड्रिल बिट में बिंदु कोण क्या होगा। यहाँ पे और यहाँ पे पूछा गया ड्रिल का पॉइंट एंगल कितना होता है, 118 डिग्री राइट आंसर होता है हमारा, सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकसठ में पूछा गया है एक घर्षण चक्र, यहाँ पे ग्राइंडिंग का स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है और यहाँ पे पूछा जा रहा है कि ये चार ऑप्शन दिए गए इसमें से कौन सा सही है। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन यहाँ पर आपका फर्स्ट ऑप्शन सही है, dense type structure and resonant bond. B का यहाँ पे क्या होता है, रेजोनाइट बॉन्ड का जो हमारा प्रतीक होता है हमारा बी होता है और ये हमारा कंपनी का जो भी एक नंबर दिया जाता है वो है, और ये हमारा आप जानते हुए ये हमारा ग्रेन साइज होता है और ये हमारा ग्रेड होता है, ठीक है, हमारा कौन सा ग्रेड है। और इसके बाद यहाँ पर जो तेरह नंबर ये कि हमारा स्ट्रक्चर नंबर दर्शाता है, तो ये इस प्रकार से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से क्या पूछा गया है, Morse taper standard taper is available in number form, क्या होगा सिक्सटी टू सिक्सटी टू का नंबर, तो मोस्ट टेपर हमारा जीरो से सेवन होता है, राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, including angle between flank and Acme thread, Acme thread का एंगल कितना होता है उनतीस डिग्री, राइट आंसर हमारा डी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछा गया है, the dimension of a nut express terms of, जो हमारा नट होता है उसका साइज हम किससे डिनोट करते हैं, तो उसका हम साइज कहाँ से लेते हैं, nominal diameter of bolt, bolt के डायमीटर से हम नट का साइज लेते हैं। अगर बोल्ट का पूछा जाए बोल्ट का साइज कहाँ से लेते हैं, तो नट के नॉमिनल डायमीटर से लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है half included angle Morse taper standard angle, यहाँ पे क्या पूछा गया, मोस्ट टेपर का एंगल पूछा गया है और यहाँ पे फ्रेंड्स बता दिए यहाँ पे इंक्लूडेड एंगल मतलब यहाँ पे हाफ पूछा गया, ठीक है, तो जितना हमारा एंगल होता है उसका आधा पूछा गया है, तो हमारा हाफ एंगल कितना होता है एक डिग्री उनतीस मिनट, ठीक है, तो राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 65 का हमारा डी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे पूछा गया है which statement correct G C B A और seven E P grinding wheel, तो यहाँ पे पूछा गया इसका मतलब क्या होता है, तो जैसे जी सी का मतलब आप जानते हैं ग्रीन सिलिकॉन कार्बाइड है ना, तो यहाँ पर आपको ऑप्शन में कहाँ मिल जाता है, देखिए ब्लैक सिलिकॉन कार्बाइड है, ब्लैक सिलिकॉन कार्बाइड लिखा हुआ है, तो ये हमारा तो होगा नहीं। इसके बाद यहाँ पे एब्रेसिव ग्रीन कार्बन ये भी नहीं होगा हमारा। फर्स्ट ऑप्शन अगर आप देखते हो तो ये भी आपका नहीं होगा, तो कौन सा होगा फ्रेंड्स हमारा B option is the right answer हमारा कौन सा होगा, इसमें देखो लिखा हुआ abrasive is green green silicon carbide, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 67, इसमें क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग तिरसठ एम एम से अधिक और दो सौ एम एम तक के व्यास के पाइप को पकड़ने के लिए किया जाता है? तो क्या होगा राइट आंसर हमारा क्वेश्चन नंबर 67 का? क्वेश्चन नंबर 67 का हमारा राइट आंसर होगा चेन पाइप वाइस। इसकी मदद से हम तिरसठ एम एम से दो सौ एम एम तक के पाइप को पकड़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 67 का राइट आंसर क्या होगा हमारा? सी ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 68 का राइट आंसर क्या होगा? 45 degree to high many radian. Radian में हमें 45 डिग्री को बदलना है तो हम, हम जब बदलेंगे तो हमारा राइट आंसर कितना आ जाएगा हमारा ए ऑप्शन यहाँ पे zero point seven point seven eight five आ जाएगा। Next question, question number 69। अगर आपने ये सारे क्वेश्चन को सिलेक्ट किए हैं तो आपका श्योर है कि सिलेक्शन आपके हो जाए, क्योंकि नॉन टेक्निकल जितने जिस स्टूडेंट ने अच्छा किया होगा तो टेक्निकल भी उसने अच्छा ही होगा मोस्टली, क्योंकि टेक्निकल यहाँ पे ज़्यादा हार्ड यहाँ पे पूछा नहीं गया था। लेथ बेड निम्नलिखित में से कच्चा लो कच्चा लोहा से बनाया जाता है। तो लेथ बेड हमारा यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, lathe bed are made cast and in due to following. जो हमारा लेथ बेड है वो कास्ट एंड का क्यों बनाते हैं? क्वेश्चन नंबर 69 का राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर इन्होंने जो आंसर दिया है वो सी ऑप्शन दिया है, हैंड हाई डैम्पिंग कैपेसिटी, उच्च अवमंदन क्षमता, ठीक है। और यहाँ पर हम बता दें फ्रेंड्स जो आ, अगर आप डी ऑप्शन लगाएं तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि यहाँ पे लिखा है, देखिए हम लोग ये पढ़ते हैं कि जो हमारा कास्ट एंड कंप्रेसिव लोड सहने की क्षमता होती है, इसलिए हम जो हमारे लेथ बेड होते हैं कास्ट एंड के बना देते हैं, बनाए जाते हैं। लेकिन यहाँ पे नॉट लिखा हुआ तो ये तो होगा नहीं। सी ऑप्शन इसमें दिया हुआ है और बी ऑप्शन भी हो सकता है मे बी, अगर आपको जो भी लगे, अगर आपको करेक्ट, अगर आप श्योर हैं बी तो आप बी, इसके बाद अपना एडमिट कार्ड और जो डाउट क्वेश्चन नंबर है वो आप क्वेश्चन नंबर डाल के ईमेल आईडी पे ऑफिशियल वेबसाइट पे भेजना है। 30 दिसंबर लास्ट डेट है। क्वेश्चन नंबर 70 में क्या पूछा गया, 12 घन मीटर में कितने घन फीट लगभग होते हैं? क्या होगा राइट आंसर? फ्रेंड्स हमने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि हमारे दो दिन बाद, आफ्टर टू डेज बाद आपकी क्लासें स्टार्ट होने वाली थी, लेकिन हम आपको बता दें क्लासें आपकी आ, आज कौन सा दिन है आपका, मंडे, तो कल से ही क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी ट्यूसडे। इसके बारे में एक इवनिंग में हम एक वीडियो आपको प्रोवाइड करा देंगे किस प्रकार से हमारी क्लासेस चलेंगी, बेसिक से हाई लेवल क्लास कल से चलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक परीक्षा में चार सौ अस्सी चार सौ अस्सी छात्रों में से पचासी परसेंट लड़कियां और सत्तर परसेंट लड़के उत्तीर्ण हुए थे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे इन्होंने आंसर की में दिया हुआ है इकहत्तर का सी नंबर। अगर हम वन नंबर का बोलें, ठीक है, वन नंबर हमारा क्या है, सी ऑप्शन है, 320 राइट आंसर है। अगर आपने सी ऑप्शन लगाया तो आपका क्वेश्चन आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर उन्होंने बताया 525 को आप सॉल्व करेंगे तो 525 बी ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ पे क्वेश्चन, किसी भी क्वेश्चन को अगर हम यहाँ पे सॉल्व करके बताते तो फिर क्या होता है, सारे क्वेश्चन यहाँ पे वीडियो बहुत ही लेंदी हो जाता है। वैसे भी वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं आपके कम समय में सारे क्वेश्चन के यहाँ पे आंसर आपको बता दें। एक महिला एक व्यक्ति अपने माँ के भाई का बेटा और बताती है महिला से व्यक्ति का क्या संबंध है। Question number four, question number four का राइट आंसर है सी ऑप्शन है। इसके बाद चचेरा मोमेरा ममेरा, मोसेरा, फोफेरा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, क्या ऑपरेशन ग्रीन मिशन में सम्मिलित नहीं किया गया है? क्या होगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर फाइव का? क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर अदरक। तो क्या कौन सा ऑपरेशन है जो ग्रीन मिशन में सम्मिलित नहीं किया गया? अदरक है हमारा ग्रीन मिशन में सम्मिलित नहीं किया गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या पूछा गया है, निम्नलिखित कौन सा मध्य प्रदेश में एक वन्य जीव अभ्यारण्य है? कौन सा है? इसमें चार ऑप्शन है आपके सामने, केवोजी वन्य अभ्यारण्य, बरनवापारा वन्य जीव अभ्यारण्य, भीम बांध वन्य जीव अभ्यारण्य, राजगिरी वन्य जीव अभ्यारण्य। क्या होगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर सिक्स का? हमारा राइट आंसर होगा केवनी वन्य जीव अभ्यारण्य, जो हमारा मध्य प्रदेश में एक वन्य जीव अभ्यारण्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोवैक्सीन किसके द्वारा विकसित किया गया? क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर क्या होगा हमारा? भारत भारत बायोटेक के माध्यम से हमारी कोवैक्सीन यहाँ पे विकसित की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? जैसे कि हमने करंट अफेयर्स की कुछ पीडीएफ भी आपके प्रोवाइड कराया था, जिसमें दिवस के भी एक पीडीएफ थी, वहां से भी क्वेश्चन लिया गया है जो मोस्टली हर एग्जाम में पूछे जाते हैं दिवस में से कभी कभी एक क्वेश्चन पूछ लेता है। तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर क्या होगा? विश्व विश्व स्वास्थ्य दिवस हमारा कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को मनाया जाता है। राइट आंसर हमारा ए ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट में क्या पूछा है, पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय ने किस नदी को जीवित इकाई घोषित किया? क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन होगा सुखना। तो पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय ने किस नदी को जीवित इकाई घोषित किया है? वो हमारी सुखना नदी को घोषित किया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ऑपरेशन नमस्ते किससे संबंधित है? ऑपरेशन नमस्ते बहुत अच्छा क्वेश्चन है। भारतीय सेना, भारतीय नौसेना, भारतीय वायुसेना, सीमा सुरक्षा बल। तो ये भी इस टाइप से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराई गई थी। और क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर होगा हमारा भारतीय सेना से हमारा संबंधित होता है ऑपरेशन नमस्ते। क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर क्या होगा? भारत में सबसे बड़े क्षेत्र पर कौन सी फसल बोई जाती है? क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर क्या होगा? तो भारत में सबसे बड़े क्षेत्र में कौन सी फसल बोई जाती है? क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर हमारा चावल जो है, मोस्टली हमारी चावल यहाँ पे फसल बोई जाती है इंडिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, आ, नोबेल पुरस्कार निम्नलिखित किस विषय के लिए दिया जाता है? भौतिक और रसायन, फिजियोलॉजी अब चिकित्सा, साहित्यिक शांति और अर्थशास्त्र। फोर्थ ऑप्शन है उपरोक्त सभी। नोबेल पुरस्कार निम्नलिखित किस विषय के लिए दिया जाता है? नोबेल पुरस्कार किस विषय के लिए दिया जाता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी। तो सभी के लिए यहाँ पर हमारा नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर क्या होगा? हर्षचरित और कादम्बरी किसकी रचना है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। जैसा कि सिलेबस में भी दिया है कि कुछ रचनाएं पूछी जा सकती हैं, तो यहाँ पे क्वेश्चन आया हुआ है। तो किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर, क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन होगा, हमारा बाणभट्ट। ठीक है, एक किसकी रचना है? बाणभट्ट के। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा चौदह क्वेश्चन है। फोर्टीन क्वेश्चन में क्या पूछा? भारत में लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली कब से शुरू की गई? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तानवे में भारत ने लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली यहाँ पे शुरू की थी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पाणिनि कौन थे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पाणिनि कौन थे?
एक यूनानी दार्शनिक थे, एक भारतीय खगोलीय दार्शनिक खगोल शास्त्री और प्रसिद्ध गणितज्ञ थे या वैदिक काल या संस्कृत व्याकरण और प्राचीन काल के महान कवि। कौन थे Panini? Question number fifteen, C option, वैदिक काल का एक संस्कृत व्याकरण से संबंधित हमारे पाणिनि थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा यूरोपीय संघ सदस्य नहीं है? यूरोपीय संघ का सदस्य नहीं है, कौन नहीं? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन होगा नॉर्वे हमारा राइट आंसर होगा। सोलह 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 का सी ऑप्शन नॉर्वे, यूरोपीय संघ का सदस्य नहीं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, किस नदी के दक्षिण दक्षिण की गंगा भी कहा जाता है? किस नदी को दक्षिण की गंगा भी कहते हैं? क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट आंसर क्या होगा हमारा? C option Kaveri. Question number eighteen का राइट आंसर क्या होगा? निम्नलिखित में किस समाचार पत्र की स्थापना महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ तीन में दक्षिण अफ्रीका में की थी? तो किस समाचार के पत्र की स्थापना महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ तीन में दक्षिण अफ्रीका में की थी? क्वेश्चन नंबर एटीन का राइट आंसर क्या होगा हमारा? इंडियन ओपिनियन की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, दो हज़ार सत्रह में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने एकल मिशन में एक एक सौ चार उपग्रह भेजे थे? क्वेश्चन नंबर नाइनटीन राइट आंसर क्या होगा हमारा? ए ऑप्शन इसरो। तो दो हज़ार सत्रह में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने एकल मिशन में एक सौ चार उपग्रह भेजे थे? वो हमारा इसरो ने इसरो ने भेजे थे। क्वेश्चन नंबर बीस में हमसे पूछा गया है, who among the following received Bharat Ratna award before becoming and president of India. निम्नलिखित में किसने भारत के राष्ट्रपति बनने से पहले भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त किया? बहुत अच्छा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर <coughs> ट्वेंटी, क्या राइट आंसर क्या होगा? C option doctor Zakir Hussain जो हमारे पूर्व राष्ट्रपति थे। और इसमें निम्नलिखित किस यहाँ पे किसने भारत के राष्ट्रपति बनने से पहले भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त किया था? तो ये हमारे ये हमारे डॉक्टर जाकिर हुसैन थे, थे ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खासी किस राज्य की प्रमुख भाषा, सॉरी खसी लिखा हुआ, खासी हमारी किस राज्य की प्रमुख भाषा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन मेघालय की ये प्रमुख भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंटेन माउंट एंटना एटना एक प्रसिद्ध ज्वालामुखी है जो स्थित है। माउंट एटना एक प्रसिद्ध ज्वालामुखी है जो स्थित है, कहाँ पर स्थित है? Argentina, Italy, Mexico, Philippines. Question number twenty two का राइट आंसर क्या होगा हमारा? बी ऑप्शन होगा, इटली में हमारा स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन से क्या पूछा गया है, ट्वेंटी हमारा कौन सा हो गया, हमारा ट्वेंटी टू हो गया है। और ट्वेंटी थ्री में हमसे पूछा गया है भारत का सबसे बड़ा काफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन है कर्नाटक। भारत का सबसे बड़ा काफ़ी उत्पादक राज्य हमारा कर्नाटक है। राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुंगभद्रा अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तुंगभद्रा तुंगभद्रा अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा। तुंगभद्रा हमारा अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? हमारा हमारा कर्नाटक में स्थित है। हमारा भारत का सबसे बड़ा काफ़ी उत्पादक राज्य हमारा कर्नाटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम अपने घर से शुरू होकर चार किलोमीटर चार किलोमीटर उत्तर में, फिर तीन किलोमीटर पश्चिम में, फिर आठ किलोमीटर दक्षिण दिशा में चलते हैं। वो अपने घर से कितने कितने किलोमीटर दूर है? क्या होगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 25 का? 25 का राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा, अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल आंसर की सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दी गई श्रृंखला में कौन सी संख्या गलत है? एक, नौ, पच्चीस, पचास, इक्यासी। क्वेश्चन नंबर 26 का राइट आंसर क्या होगा? 26 का राइट आंसर हमारा पचास, 26 का हमारा राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। 26 का राइट आंसर क्या है? सी ऑप्शन पचास। कैसे? एक का वर्ग एक, तीन का वर्ग तीन का वर्ग नौ हो गया, फिर इसके बाद पाँच का वर्ग, फिर इसके बाद सात का वर्ग होना चाहिए यहाँ पे, लेकिन क्या पचास दिया गया है ना, तो यहाँ पे सात होना चाहिए, उनचास होना चाहिए, ठीक है, उनचास होना चाहिए या फिर सात का स्क्वायर होना चाहिए, ये आप समझ रहे हैं, एक ही बात है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे सबसे छोटी संख्या कौन सी? सबसे छोटी संख्या हमारा ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन हमारा राइट आंसर है सी ऑप्शन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर दक्षिण पूरब उत्तर बन जाता है तो और उत्तर पूरब पश्चिम हो जाता है तो पश्चिम क्या होगा? राइट आंसर 28 का राइट आंसर क्या होगा हमारा सी ऑप्शन दक्षिण पूरब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पुतनिक वी क्या है? ऑप्शन है corona virus vaccine, geo stationary satellite. क्या होगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 29 का? 29 का राइट आंसर हमारा फर्स्ट ऑप्शन कोरो कोरोना वायरस वैक्सीन हमारा क्या है? हमारा स्पुतनिक वी है, ठीक है। तो स्पुतनिक हमारी क्या है, हमारा ये क्या है, स्पुतनिक ये हमारा कोरोना वायरस वैक्सीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंत के संत के रूप में किसे जाना जाता है? <laughs> सॉरी हमने यहाँ पे गंत बोल दिया, गटर, गटर के संत के रूप में किसे आ, किसे जाना जाता है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर क्या होगा हमारा बी ऑप्शन होगा, मदर टेरेसा। तो गटर के संत के रूप में किसको जानते हैं यहाँ पे? हम मदर टेरेसा को यहाँ पे जानते हैं। राइट आंसर हमारा बी ऑप्शन हो जाएगा अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल आंसर की। तो जो भी ऑफिशियल आंसर की थी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे सारे क्वेश्चन के यहाँ पे आंसर हमने यहाँ पे आपको बता दिए हैं, क्योंकि जो ऑफिशियल आंसर आते हैं मोस्टली नेक्स्ट जो भी नेक्स्ट आने वाले एग्जाम जो होते हैं उन्हीं से यही राइट आंसर माने जाते हैं। अगर किसी भी क्वेश्चन में आपको राइट आंसर आपको कंफ्यूज है या फिर डाउट है तो आपको कमेंट करके बताना है, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। और आपको यहाँ पर जो भी क्वेश्चन में डाउट है उसे आप एक बार बुक से चेक कीजिएगा। इसके बाद ईमेल आईडी जो है, जो उन्होंने ईमेल आईडी अपनी दी है, यहाँ पर हम आपको दिखा देते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट में जब आप नोटिस बोर्ड में जाते हैं तो आपको एक इन्होंने ईमेल आईडी दिया है। किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट है तो आपको, जैसा कि इसके बारे में हमने वीडियो भी बनाया कि तीस दिसंबर तक तीस दिसंबर तक आप रात बारह बजे तक आप इस ईमेल आईडी पर अपने एडमिट कार्ड के साथ आपको डिटेल में क्वेश्चन लिख के और उसका डिटेल भी आपको लिख के अपना एडमिट कार्ड के साथ में भेज देना, ठीक है। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। एक वीडियो का लाइक तो बनता है फ्रेंड्स, है ना, जिससे कि आपकी जो कल से स्टार्ट होने वाली क्लास जो हमने बता रही थी कि आपकी जनवरी से स्टार्ट होगी, वो हम कल ही से स्टार्ट करने वाले हैं। अगर नहीं भी होगी तो आज जो शाम को इवनिंग में जो एक वीडियो आपको मिलेगा उसमें हम बता दें क्लासें कब से स्टार्ट होंगी, ठीक है। चलिए आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो अगर आपको पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। Bye bye, take care.